हेलो दोस्तों, मैं poonam shah UMMED CLASSES के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का एनर्जेटिक वेलकम मैं करती हूँ। जिनकी भी इंग्लिश बिल्कुल ही डल हो रही है, पता नहीं है क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ummed classes से आप जुड़िए। जो मैं आपको बता रही हूँ केवल आपको उसकी तैयारी करनी है और धीरे-धीरे अपनी वोकैब को बढ़ाना है और ग्रामर को भी स्ट्रॉन्ग करना है। तो जो भी मेरे दोस्त हैं, जो भी सहपाठी हैं, जो भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, जो इंग्लिश से पीड़ित हैं, वो सभी जो भी I S, R S, V D O, पटवारी, रीट हो गया, first grade, second grade, junior accountant, जहाँ जहाँ पर भी इंग्लिश ने अपना परचम लहरा रखा है वहाँ वहाँ पर ummed classes आप लोगों के साथ में रहने वाली है। और आज का जो हम टॉपिक है वो क्या चल रहा है हमारा, इडियम और फ्रेजेस। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आप सभी का फिर से ummed classes में वेलकम है। जिन्होंने भी ये जो हेल्पलाइन नंबर है, ये कॉन्टैक्ट नंबर सेव नहीं किया है तो सेव आप कर लीजिए। साथ ही साथ में ummed classes के TELEGRAM चैनल को भी आप ज्वाइन कर लीजिए। लाइक तो बनता है ही, कमेंट करके ज़रूर बताइए कि मैम सेशन अच्छा लगा, कैसा लगा आपको, जो भी फीलिंग है दिल से वो आप लिखिए। साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब आप करिए। तो चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। He refused to attend the meeting dash his illness. ने मना कर दिया अटेंड करने के लिए। तो दोस्तों ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे कि आपको दे देगा क्वेश्चन और चारों फ्रेज आपके नीचे आ जाएगी और आपको इनमें से सेलेक्ट करके बताना है कि कौन सा सूटेबल आपकी फ्रेज होगी जो इसमें लगाएंगे आप। तो देखो, ऑन पार्ट ऑफ के जगह पर, ऑन पॉइंट ऑफ समीप ही, ऑन ग्राउंड, ग्राउंड ऑफ आधार पर, बोलते हैं ना के आधार पर, और विथ रेफरेंस टू के संबंध में, के संबंध में। तो क्या बोल रहा है, उसने मीटिंग में आने से मना कर दिया कि मैं नहीं आऊँगा। अब किसके लिए, किसके आधार पर, क्या हो जाएगा आपका इसमें राइट आंसर? यहाँ पर आपका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका सी। ठीक है, सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सभी के आपको आंसर्स भी देने हैं, ध्यान रखना आप। नेक्स्ट देखिए, ही वाज डैश क्राइंग। तो on part of, on point of, on ground of या विथ रेफरेंस टू, क्या आएगा आपका सही उत्तर? तो यहाँ पर आपका क्या बोल रहा है, ही वॉज क्राइंग ऑफ, तो यानी कि यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा?
ऑन द पॉइंट ऑफ, क्या हो जाएगा आपका? ऑन द पॉइंट ऑफ इसमें राइट आंसर हमने समीप ही, ठीक है, तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? He was on the point of crying, यानी कि वो अभी रोने ही वाला है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर you should act bravely dash difficulties, यानी कि आप लोगों को क्या करना चाहिए, कोई भी काम ब्रेवली करना चाहिए डिफिकल्टीज में। तो इन द होप ऑफ, आशा से, इन रियर ऑफ, पीछे, in, in the teeth of, के बावजूद, और इन द फेस ऑफ, विपरीत। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका right answer? In the face of, यानी कि आपको क्या करना चाहिए, तो क्या हो जाएगा? You should act bravely in the face of difficulties. जब भी आपके सामने डिफिकल्टीज आए उनको क्या करना चाहिए, आपको फेस करना चाहिए, in the face of difficulties, बहादुरी से, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, दे वेंट टू दिल्ली, वे दिल्ली गए, dash take part in the movement against corruption. तो देखिए ऑन अकाउंट ऑफ का मतलब होता है के कारण से, इन ऑर्डर टू के उद्देश्य से। हिंदी में मैं इसलिए लिखवा रही हूँ आप लोगों को ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो। जितना ये लिखवा रही हूँ यही पढ़ लोगे तो भी आपका हो जाएगा। ये आता है भेष में, कोई भेष में आता है ना, और इन प्रपोर्शन टू अनुपात में, तो क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर इसमें? राइट आंसर आ जाएगा कि वे दिल्ली गए, they went to Delhi in order to take part, in order to take part in the movement against the corruption. तो इन ऑर्डर टू के उद्देश्य, किस उद्देश्य से गए थे? ताकि करेक्शन, करप्शन जो है, भ्रष्टाचार है, उसके अगेंस्ट में क्या ले सके, मूवमेंट ले सके। नेक्स्ट देखिए, I shall write dash know the reasons of not coming to Ajmer. तो होम इन का मतलब क्या होता है? समझना, ठीक है। एज टू का मतलब के बारे में, in lieu of, in lieu of का मतलब क्या होता है आपका? विद रेफरेंस टू तो के संबंध में, और इन ल्यू ऑफ के संबंध में, के स्थान पर, सॉरी के स्थान पर। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर कि I shall not write as to know के बारे में, किसके बारे में जानना चाह रहा था, as to know the reasons, क्या जानने के लिए, कारण जानने के लिए कि of your not coming to Ajmer, कि तुम अजमेर क्यों नहीं आए उसके बारे में। तो राइट आंसर भी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, he became healthy dash regular exercise, he became healthy dash regular exercise, तो वो हेल्दी हो गया रेगुलर एक्सरसाइज के कारण से, तो क्या हो जाएगा की वजह से, और इन सभी का मतलब भी या के कारण से, तो तीनों का मतलब ही सेम होता है, इसीलिए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। ठीक है, तो he became healthy by virtue of regular exercise, he became healthy by force of regular exercises, he became healthy by means of regular exercise. Next one is Monu became a terrorist dash money. अब देखो वो टेररिस्ट क्यों बन गया इसके बारे में बताना है, तो फॉर द सेक ऑफ के लिए, फॉर वांट ऑफ कमी के कारण या कमी से, फॉर द पर्पज ऑफ के उद्देश्य से, ऑन द बिहाफ ऑफ की तरफ से। तो देखिए राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा कि वो पैसों के लिए टेररिस्ट बन गया, फॉर द सेक ऑफ। ठीक है, तो right answer Monu became a terrorist for the sake of money. Next one is dash his best efforts he failed, यानी कि उसने बहुत अच्छे से एफर्ट्स लगाए फिर भी वो फेल हो गया। तो यहाँ पर आ जाएगा इन स्टीड ऑफ के बजाय, इन ल्यू ऑफ के स्थान पर, इन स्पाइट ऑफ के बावजूद, और इन डेफियंस ऑफ बिना परवाह किए, बिना परवाह किए। ठीक है, इन स्पाइट ऑफ आपका सही होगा कि in spite of his best efforts he failed, यानी कि बहुत अच्छे उसने एफर्ट्स लगाए थे, बहुत अच्छे प्रयासों के बावजूद भी वो क्या हो गया, फेल हो गया। और यहाँ पर इन स्पाइट ऑफ की जगह अगर आपका डेस्पाइट ऑफ भी आ जाता है तो भी आपको क्या ऑप्शन चूज करना है, डेस्पाइट ऑफ आपको ऑप्शन चूज करना है। नेक्स्ट देखिए, your project must be dash the instruction given by committee. तो in keeping with.
के अनुसार, इन फेवर ऑफ के पक्ष में, इन कोर्स ऑफ समय आने पर, इन कनेक्शन विथ के संबंध में। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि your project must be dash the instruction given by the committee. तो यहाँ पे होगा इन कीपिंग विथ, क्या हो जाएगा? इन कीपिंग विथ होगा, ए आपका राइट आंसर आएगा। तो यहाँ पर आपका क्या होगा? Your project must be in keeping with the instruction given by the committee. तो के अनुसार होनी चाहिए जो भी प्रोजेक्ट आप जमा करवा रहे हो। अब देखो, he is senior to me dash service. आप बोल रहे हो कि अगर सर्विस की मैं बात करूं तो वो मुझसे सीनियर है, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा? इन प्रॉस्पेक्ट ऑफ का मतलब क्या होता है? इन, uh, प्रॉस्पेक्ट ऑफ, <coughs> इन परसुएंस का लिख लो अनुसार, इन कोर्स ऑफ, इसमें ये गलत लिखा हुआ है, इन रेस्पेक्ट ऑफ आएगा, ठीक है। इन रेस्पेक्ट ऑफ का मतलब होता है के संबंध में, और इन डेफियंस ऑफ <coughs> देखो यहाँ पर आपका ये तो होगा समय आने पर, और ये हो जाएगा बिना परवाह किए, बिना परवाह किए, ठीक है। तो राइट आंसर आपका इसमें क्या हो जाएगा कि वो सर्विस की अगर मैं बात करूं तो इन रेस्पेक्ट ऑफ आएगा, ठीक है, ए आपका, ठीक है, ए आएगा आपका सही आंसर। नेक्स्ट देखिए, dash our other book will be published. तो देखिए इन सर्च ऑफ तो होता है तलाश में, कि तलाश में, इन कोर्स ऑफ का मतलब होता है समय आने पर, इन अपोजिशन ऑफ के विपरीत। तो देखिए वो क्या बोल रहा है कि मेरी जो बुक है वो पब्लिश होने वाली है, विल बी पब्लिश्ड होगी, तो क्या हो जाएगा समय आने पर। तो in course of our other book will be publish. तो right answer is B. Next देखिए, Anil does not go to college dash being punished by teacher. तो अनिल जो है कॉलेज नहीं जा रहा है क्योंकि उसकी जो टीचर है उसे डांटती है। तो देखो फॉर सेक ऑफ का मतलब अभी बताया के लिए, फॉर वांट ऑफ कमी से, फॉर द पर्पज ऑफ के उद्देश्य से, के उद्देश्य से, और फॉर फियर ऑफ के डर से, के डर से। तो किस डर से नहीं जा रहा वो? क्योंकि टीचर क्या करेगी, उसको पनिशमेंट देगी। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, Anil does not go to college for the fear of being punished by the teachers. Clear? तो राइट आंसर इज डी। नेक्स्ट देखिए, ये इंग्लिश फाउंडेशन का बैच हम चला रहे हैं अभी और बहुत जल्दी चालू करने वाले हैं, तो आप लोग ummed classes पे बने रहिए ताकि इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके हाथ से छूट ना जाए, क्योंकि जो कोर्स हम लॉन्च करेंगे वो आपके फ़ायदे में ही होगा। ठीक है, तो इसके लिए आप ummed classes में बने रहिए। ग्रामर प्लस वोकेबलरी दोनों सब्जेक्ट आपके इतने अच्छे से तैयार करा देंगे, कोई भी एग्जाम आप दो वो ईजिली आपका निकल जाए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, माय बॉस थ्रेटन, धमकी मारना, थ्रेटन मी डैश वार्निंग। तो बाय मीन्स ऑफ की वजह से, बाय मीन्स ऑफ है द्वारा, ठीक है, और फॉर द फियर ऑफ डर से, और बाय वे ऑफ तरीके से। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, my boss threaten me by way of warning, वो वार्निंग देकर के मुझसे क्या करवाता है, मुझे क्या मारता है, धमकी मारता है, वार्निंग दे दे के। ठीक है, next one is we are determined, we are determined to dash our legitimate rights. तो डिटरमाइंड किया हुआ है क्या, लेजिटिमेट राइट्स जो आपको मिलने चाहिए, है ना। तो देखिए स्टैंड अप, स्टैंड अप का मतलब तो होता है खड़े होना, खड़े होना। स्टैंड अप फॉर का मतलब होता है समर्थन करना, समर्थन करना। सेटअप का मतलब जानते ही हो, स्थापित करना। स्टैंड फॉर पक्ष रखना, ठीक है, अपना स्टैंड फॉर बोलते हैं ना कि कोई भी बात हो गई तो उसके लिए, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, स्टैंड अप फॉर। तो लेजिटिमेट राइट्स है उसके, उसका समर्थन करना, तो we are determined to stand up for our legitimate rights. तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए इनडिसिप्लिन, इनडिसिप्लिन जो अनुशासन में नहीं होते हैं, indiscipline must be dash otherwise it destroys our organisation. तो हमारा जो इनडिसिप्लेशन है, otherwise it destroys an organisation. तो देखिए नल एंड वॉइड का मतलब तो क्या होता है, शून्य। निप इन द बड का मतलब होता है आरंभ से नष्ट करना, आरंभ में ही नष्ट करना।
नाउ एंड देन कभी कभी, और नुक एंड कॉर्नर सभी जगह या हर जगह। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर होगा कि जो इनडिसिप्लिन, यानी कि जिसके भी जीवन में इनडिसिप्लेशन, इनडिसिप्लिन है, अनुशासन नहीं है, वो क्या करता है? निप इन द बड, यानी कि आराम से ही नष्ट कर देता है हमारे ऑर्गेनाइजेशन को। Indiscipline must be nip in the bud, otherwise it destroys an organisation. तो राइट आंसर आपका बी आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए, he is dash starting his own firm. तो देखिए यहाँ पर क्या होगा? On verge of, on the point of, both one and two and one and two नहीं, इसको ए और बी करो, ए और बी। तो देखिए यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा? ऑन वर्ज ऑफ का मतलब क्या होता है? दोनों का मतलब होता है समीप ही, ठीक है, कि बहुत जल्द वो खुद की ही फर्म खोलने वाले हैं। तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, both A and B. Next देखिए, the court declared dash the allotment of plots in the lottery, यानी कि कोर्ट ने डिक्लेयर कर दिया है कि जो प्लॉट्स का जो अलॉटमेंट हुआ है लॉटरी में वो क्या होगा। नल एंड वॉइड का मतलब शून्य, इन मेकिंग ऑफ भाग जाना, ब्यूरी द हेच दुश्मनी खत्म करना, दुश्मनी खत्म करना। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट जो आंसर है, मतलब कोर्ट ने क्या डिक्लेयर कर दिया? शून्य घोषित कर दिया है। तो the court declared null and void the allotment of plots in the lottery. तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, the same argument does not dash in every case. तो देखो मेक है हॉल का मतलब क्या होता है? अधिक पैसा खर्च करना। ये आपका <clears throat> होल्ड गुड, होल्ड गुड का मतलब होता है वैध या फिर valid. Hot on the head क्रोधित होना, और hedge the bets, hedge the bets सुरक्षा का दोहरा उपाय। ये क्या कहना चाह रहा है कि सेम आर्ग्यूमेंट जो भी होता है, हर बार एक ही, हर बहस हो तो एक ही बात बोलना, उसको हम क्या कहेंगे, वो हमेशा काम नहीं करने वाला, हर केस में काम नहीं करेगा। तो यहाँ पर आपका क्या होगा, वैलिड नहीं होगा, होल्ड गुड। तो the same argument does not hold good in every case. तो बी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। द प्रिंसिपल फॉरगेव मी, माफ कर दिया, डैश माय पेरेंट्स रेपुटेशन। तो देखो पेरेंट्स रेपुटेशन की वजह से या उनको विचार, तो इन कॉन्सिक्वेंस ऑफ का मतलब होता है परिणाम स्वरूप, परिणाम स्वरूप। In connection with, in connection with का मतलब होता है के संबंध में, इन कंसिडरेशन ऑफ ध्यान रखते हुए, और इन कॉमन विथ ठीक उसी तरह। तो देखिए यहाँ पर क्या बोल रहा है कि जो प्रिंसिपल है उसने मुझे माफ़ कर दिया मेरे पेरेंट्स की रेपुटेशन को देख करके, उसको ध्यान में रखते हुए। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, in consideration of, the principal forgave me in consideration of my parents reputation. तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, they booked a hall dash their twenty fifth marriage anniversary celebration. तो देखिए इन कनेक्शन विथ के संबंध में, connection with in case of के मामले में, इन कॉमन विथ ठीक उसी तरह। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा उन्होंने बुक क्यों किया hall, in connection with twenty fifth marriage anniversary थी तो उसके संबंध में किया है, तो इन कनेक्शन विथ आ जाएगा। तो ट्वेंटी का ए आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, आई कैन नॉट बी, और ये कैन नॉट हमेशा देखना अलग अलग नहीं आता, एक साथ आता है। I can not be dash my friends with my friends, तो एट होम इनका मतलब होता है दक्ष या जानकार, एट एनिमिटी विथ बैर भाव रखना, और एट द टॉप ऑफ मतलब सर्वोत्तम, सबसे ऊपर, सबसे ऊंचा, ठीक है। और देखिए यहाँ पर क्या होगा कि I can not be with my friends, मैं अपने फ्रेंड्स के साथ में क्या नहीं रखता, बैर भाव नहीं रखना, तो I can not be at enmity with my friends, ठीक है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर ये हटा लेना आप इसको, ठीक है, डबल डबल बार प्रीपोजिशन थोड़ी आएगी। नेक्स्ट देखिए इसमें nowadays mostly people, mostly people are dash female education. तो देखिए अभी नाउअडेज मतलब आजकल, mostly people are in defiance of का मतलब क्या होता है? बिना परवाह किए, की रक्षा में, की रक्षा में और के पक्ष में, के पक्ष में। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर साफ ही दिख रहा होगा आपको कि आजकल मोस्टली जो पीपल है वो किसके पक्ष में है, in favour of female education. तो nowadays mostly people are in favour of female education. तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। नेक्स्ट है they will pass the examination dash. तो देखो एट लार्ज, एट लार्ज का मतलब होता है मुक्त, एट एनी रेट किसी भी कीमत पर, किसी भी कीमत पर, एम एट उद्देश्य के लिए तैयार। तो राइट आंसर आपका क्या होगा, यानी कि they will pass the examination at any rate, किसी भी कीमत पर वो एग्जाम को पास करके रहेंगे और आप लोग भी किसी भी कीमत पर एग्जाम को पास करेंगे ही करेंगे। तो you will pass the examination at any rate, at any cost भी बोलते हैं, एट एनी रेट भी बोलते हैं। It is dash to stop people revolting against corruption. तो देखो अब ब्लॉक हेड मूर्ख, a hard nut to crack उलझन कारी समस्या, a cock and bull, bull story तो पता है, मनगढ़ंत कहानी, मनगढ़ंत कहानी। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, क्या पूछा है, it is dash to stop people revolting against corruption, यानी कि जो भी करप्शन होता है, जो भ्रष्टाचार होता है, उसके अगेंस्ट में जो भी पीपल उनका विरोध करते हैं, तो वो कैसी समस्या है, एक उलझनकारी समस्या है। तो it is a hard, it is a hard nut to crack to stop people revolting against the corruption. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, mostly couples live dash nowadays. ये तो बड़ा ही, चलिए मोस्टली कपल्स, जितने भी कपल्स हो रहे हैं वो आजकल कैसे रह रहे हैं, देखो a cat and dog life.
झगड़ालू जीवन, अ बॉसम फ्रेंड, अतरंगी मित्र, अतरंगी मित्र, अतरंगी मित्र, अ बर्ड्स आई व्यू, थोड़ी अ बर्ड्स आई व्यू नहीं होगा ये। देखिए यहाँ पर जो मोस्टली कपल्स है वो किस में रह रहे हैं, अभी झगड़ालू जीवन जी रहे हैं, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, mostly couples live a cat and dog life nowadays. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, आप लास्ट तक बने रहे, पूरी क्लास को देखा और सभी ने कमेंट करके भी आंसर्स भी दिए। आप लोगों को ये आंसर देने से क्या फ़ायदा होगा कि क्या गलतियां आप कर रहे हैं, तो नेक्स्ट टाइम से वो गलतियां भी आपकी नहीं होगी। साथ ही साथ में अगर आप लोगों ने TELEGRAM चैनल और कॉन्टैक्ट नंबर सेव नहीं किए हैं वो सेव करें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलते रहें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में Idioms और Phrases के साथ में। Thank you so much.